गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से हम लोग डिफ़ॉल्ट डेटा टाइप दे सकते हैं अपनी क्लास टेम्पलेट्स के अंदर। तो हमने ऑलरेडी बात करी थी अपने सी प्लस प्लस के कोर्स में टेम्पलेट्स के बारे में, काफ़ी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता रखी थी। अब यहाँ पर हम लोगों ने देखा था कि मल्टीपल पैरामीटर्स हो सकते हैं टेम्पलेट के अंदर। जैसे मान लो एक मैं चाहता हूँ क्लास में डेटा टाइप इंट हो और दूसरा फ्लोट हो, और बाद में मैं उसको इंट इंट करना चाहता हूँ तो मैं वो कर सकता हूँ और उसका कोड मैंने लिखवा दिया था। बहुत ढंग से हमने इस चीज़ को देखा था कि भाई टी वन टी टू करके वो दो कस्टम डेटा टाइप मैं क्लास में यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। और अगर मैं टेम्पलेट इंट इंट कर रहा हूँ यूज़ के इंट इंट के लिए यूज़ कर रहा हूँ, जैसे कि मान लो मैंने माई क्लास इंट इंट किया तो टी वन इंट हो जाएगा, टी टू इंट हो जाएगा, और आराम से यहाँ पर आप लोगों का जो भी ऑब्जेक्ट बना रहे हो आप लोग वो आराम से बन जाएगा, कंस्ट्रक्टर इन्वोक हो जाएगा। हमने इस बारे में बात कर ली थी। इस पॉइंट पर मैं क्या करूँगा कि एक नई फाइल बनाऊँगा tut sixty six dot C P P और बॉयलर प्लेट कोड लगाऊंगा। बॉयलर प्लेट कोड लगाने के बाद मैं एक क्लास बनाऊंगा और उसका नाम बनाऊंगा हैरी, ठीक है। मैं बस अपना नाम यूज़ कर रहा हूँ, आप लोग अपना यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैं टेम्पलेट लिखूंगा और टेम्पलेट के बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा क्लास टी वन। अब आप लोगों ने फंक्शंस के बारे में जब देखा था तो हमने वहाँ पर देखा था कि किस तरह से हम लोग फंक्शन के डिफ़ॉल्ट arguments दे सकते हैं। जैसे कि मान लो a is equal to three या a is equal to four ऐसे हम लोग दे सकते हैं। इसी तरह हम यहाँ पर T one is equal to int और उसी के साथ साथ class T two is equal to float हम लोग दे सकते हैं, ठीक है, इंट और फ्लोट। अब यहाँ पर हमें क्या करना है कि मैं यहाँ पर मान लो बना रहा हूँ, पब्लिक में ही बनाता हूँ, ठीक है, पब्लिक में बनाता हूँ। मैं कहूँगा T one A is equal to seven और यहाँ पर मैं लिखूँगा T two B is equal to, या एक काम करते हैं ना, कंस्ट्रक्टर बना लेते हैं, टी वन ए और बी बना देते हैं इस तरह से। भाई टी वन टाइप के ए और बी और टी टू टाइप का बी हो गया। अब यहाँ पे एक कंस्ट्रक्टर बना देता हूँ फंक्शन, उसका नाम क्या होगा फंक्शन का, उसका नाम हैरी होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा हैरी इस तरह से और मैं लिखूँगा भाई टी वन का एक्स दे दो, टी टू का वाई दे दो, ठीक है। अब T one T two data type है, int float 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 char float, मुझे नहीं पता क्या होगा, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख दूंगा कि भाई a is equal to x हो जाए और b is equal to y हो जाए, ठीक है। इस तरह से मैं करूँगा और एक मैं फंक्शन बना देता हूँ उसके अंदर, एक डिस्प्ले फंक्शन बना देता हूँ, ठीक है, वॉइड डिस्प्ले बना देता हूँ। और ये क्या करेगा, मैं कुछ इस तरह से लिख देता हूँ the value of a is, और यहाँ पर सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, मैं ए डाल देता हूँ ऐसे और ऐसे एंडल डाल देता हूँ, और उसी के साथ साथ वैल्यू ऑफ बी इज़ या बी डाल देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग लिखेंगे हैरी एच, हैरी क्लास का एच ऑब्जेक्ट मैंने बना लिया। अब मैं कर दूंगा एच डॉट डिस्प्ले, ठीक है। और मैं उसी के साथ साथ एक काम और करूँगा, मैं एच लिखूँगा और मेरा जो डिफ़ॉल्ट टाइप है वो मैं यूज़ कर सकता हूँ, यानी कि ये एक टेम्पलेट है, ये क्लास टेम्पलेट है। अगर मैं कोई डेटा टाइप स्पेसिफाई करता हूँ उस तरह से टी वन टी टू को अगर मैं स्पेसिफाई कर देता हूँ तो, लेकिन अगर मैं टी वन टी टू को स्पेसिफाई नहीं करता हूँ तो मैं इंट और फ्लोट यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर फोर और सिक्स पॉइंट फोर ऐसे यूज़ कर सकता हूँ। अब क्योंकि एक टेम्पलेट है, मुझे एक काम और करना पड़ेगा, यहाँ पर मुझे इस तरह से एंगुलर ब्रैकेट्स लगाने पड़ेंगे और उसको मैं खाली छोड़ सकता हूँ। जैसे फंक्शन को हम जब कॉल करते हैं और उसके हम कोई पैरामीटर्स पास नहीं करते हैं, तब क्या होता है, तब डिफ़ॉल्ट जो आपके पैरामीटर्स हैं वो आपके लिए जाते हैं, ठीक है। उसी तरह मैं यहाँ पर हैरी इस तरह से लिख सकता हूँ और एंगुलर ब्रैकेट्स को खाली छोड़ सकता हूँ और एच में मैंने फोर और सिक्स पॉइंट फोर लगा दिया। अब मैं इसको रन करता हूँ और जैसे मैं इसको रन करूँगा आप लोग देखो यहाँ पर the value of is four और बी सिक्स पॉइंट फोर आ गया। आप इसी तरह यहाँ पर एक और डेटा टाइप ले सकते हो, आप कह सकते हो क्लास टी थ्री और T three is equal to आप कर सकते हो कैर, और मैं यहाँ पर टी थ्री सी बना सकता हूँ। और ये एक बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल है, हम डेफिनेटली जब क्लासेस लिखेंगे एक्चुअल में तब वो काफ़ी मीनिंगफुल होंगी। और यहाँ पर मैं लिख दूंगा C is equal to Z, C is equal to Z यहाँ पर लिख दूंगा मैं। और C is equal to Z लिखने के बाद अगर हम लोग नीचे आए यहाँ पर तो फोर सिक्स पॉइंट फोर और मान लो मैंने सी लिख दिया यहाँ पर मेरा कैरेक्टर। अभी मैं इसको रन करूँगा तो ये मेरा ए बी और सी भी प्रिंट करता हूँ। मुझे यहाँ पर वैल्यू ऑफ सी भी लिखनी पड़ेगी और यहाँ पर इसको रन करूँगा तो वैल्यू ऑफ सी सी आ गया, ठीक है, क्योंकि सी कैरेक्टर दिया है मैंने। अब मैं इसी क्लास को इस्तेमाल करके दिखाता हूँ आप लोगों को डेटा टाइप स्पेसिफाई करके। तो मैं कहूँगा कि यार मेरा पहला तो फ्लोट होना चाहिए, ठीक है, पहला मेरा डेटा टाइप क्या होना चाहिए, फ्लोट होना चाहिए, दूसरा कैर होना चाहिए, तीसरा भी कैर होना चाहिए। तो मुझे यहाँ पर भी अपनी बात को रखना पड़ेगा। 1.4 फ्लोट है और ये कैर है, मैंने खुद ही स्पेसिफाई किया, मान लो मैंने ओ स्पेसिफाई कर दिया और तीसरा भी कैर स्पेसिफाई कर दिया, तो मेरा एच का डिस्प्ले उसी हिसाब से काम करेगा। अब मैं एच नहीं करूँगा इसको, मैं जी कर देता हूँ उसको, क्योंकि एच ऑब्जेक्ट मैंने ऑलरेडी बना लिया है। मैं इसको रन करूँगा और आप लोग देखो यहाँ पर एक काम और करते हैं यार, एक सी आउट एंडल कर देते हैं यहाँ पर ताकि थोड़ी स्पेस आ जाए, पता चले कि भाई क्या चीज़ कहाँ पर प्रिंट हो रही है। तो देखो ए बी सी यहाँ पर फोर सिक्स पॉइंट फोर और सी थे, क्योंकि मैंने यहाँ पर डिफ़ॉल्ट डेटा टाइप्स लिए थे।
क्या थे वो default data types? Int, float और कैर, ठीक है, T one, T two, T three की वैल्यू। और यहाँ पर फ्लोट, कैर और कैर मैंने स्पेसिफाई किया, यानी कि 1.4, ओ और सी, ये कैरेक्टर्स मैंने स्पेसिफाई किए यहाँ पर। मैंने ये भी बताया कि भाई पहला मेरा डेटा टाइप फ्लोट है, दूसरा मेरा डेटा टाइप कैर है, तीसरा भी मेरा डेटा टाइप कैर है, और मैंने इस तरह से इसको स्पेसिफाई करके प्रिंट कर दिया, ठीक है। अब एक चीज़ दिखाता हूँ आप लोगों को। अगर मान लो यहाँ पर मैंने एक, एक कैरेक्टर दे दिया, ठीक है, इस तरह से सी दे दिया, ठीक है, तो आप लोग देखो कि यहाँ पर ये बिल्कुल उसी चीज़ के बराबर है कि फ्लोट मैंने अगर यहाँ पर मैंने टी वन की जगह फ्लोट यूज़ किया है, और फिर मैंने क्या किया, मैंने फ्लोट ए लिखा यहाँ पर और ए इज़ इक्वल टू ये कैरेक्टर सी कर दिया, तो एरर थ्रो नहीं करेगा बट अगेन मिसबिहेव करेगा प्रोग्राम आपका, ठीक है। तो देखो वैल्यू ऑफ ए इज़ 99 यहाँ पर आपको दिख रहा है, which, which is definitely not a good thing to do. आप लोग नहीं चाहोगे कि यार आपका प्रोग्राम मिसबिहेव करे, तो आपको ये जो डेटा टाइप्स है और आप जो ऑब्जेक्ट बना रहे हो उसकी कंपैटिबिलिटी पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। तो ये प्रोग्राम को जिस तरह से आउटपुट दे रहा है, बी में ओ है और सी में सी है कैरेक्टर, और यहाँ पर 1.6 मैंने दिया है वो एज इट इज़ प्रिंट हो रहा है। तो आप यहाँ पर जो डिफ़ॉल्ट arguments हैं वो पास कर सकते हो इस तरह से, या फिर आप एक्चुअल वैल्यूज़ भी पास कर सकते हो arguments की। अगर आप लोग वैल्यूज़ पास करोगे तो T one, T two, T three उनको यूज़ करेगा, अगर आपने कुछ पास नहीं किया है तो T one, T two, T three की जो डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ हैं वो यूज़ हो जाएंगी। तो आई होप कि ये चीज़ समझ में आ गई होगी आपको। और ये सारा Source कोड वगैरह सब मैं अवेलेबल करा दूंगा, नीचे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में लिंक वेबसाइट का, वहाँ से आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो। बट आप लोगों से मेरा एक ये रिक्वेस्ट रहेगी कि आप टाइप करा करो यार, टाइप करोगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, इंस्टेड ऑफ अगर आप लोग इसको वेबसाइट से कॉपी पेस्ट करके लेकर आते हो तो टाइप करने में आपका हमेशा फ़ायदा रहेगा, आपको लॉन्ग टर्म में ज़्यादा सीखने को मिलेगा। और अगर आप लोगों ने ये playlist एक्सेस नहीं करी तो इसको ज़रूर एक्सेस करना। और आप लोगों ने वीडियो को पता नहीं क्यों लाइक करना बंद कर दिया है, तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा यार प्लीज़ लाइक कर दो। मुझे नहीं लगता लाइक चिपकाने में आपको ज़्यादा टाइम लगेगा, जस्ट आप लोग नीचे क्लिक करोगे, दिल से खुशी होगी। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.